हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2021 की Love Tarot Reading। सबसे पहले wish you all a very happy Valentine's Day and I really wish कि ये Valentine आपका बहुत अच्छा जाए। कुछ भी मसले अगर आपके और आपके Partner के बीच में चल रहे हैं तो वो इस Valentine सॉर्ट आउट हो जाएं, आपका बॉन्ड स्ट्रांग हो, नेक्स्ट लेवल पे जाए, आपको बहुत केयर, लव, अटेंशन अपने Partner से मिले। और इस Valentine रीडिंग में एक मैंने स्पेशल एडिशन किया है, जो भी आपके Partner सीक्रेटली आपके बारे में सोचते हैं, कहना चाहते हैं, उसके लिए मैंने स्पेशल कार्ड्स निकाले हैं जो कि मैं रीडिंग के एंड में रीड करूंगी। एंड दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए जी शुरू करते हैं फरवरी 2021 की Love Tarot Reading। तो Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि फरवरी मंथ क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं स्पेशली आपकी लव लाइफ से रिलेटेड। तो मेरे पास यहाँ पे फोर सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे, थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। और देखिए फरवरी मंथ के लिए दो बहुत ही इंटरेस्टिंग कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं। फरवरी स्टार्टिंग के लिए हमारे पास हार्ट ऑन लॉकडाउन का कार्ड है और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हो तो इसमें एक लॉक, एक ताला बना हुआ है। और फरवरी एंड के लिए हमारे पास की टू माय हार्ट का कार्ड है जिसमें चाबी यानी कि की बनी हुई है। तो स्पेसिफिकली जिन भी Sagittarius की लव लाइफ में किसी भी तरीके के इश्यूज चल रहे हैं करंटली या फरवरी स्टार्टिंग में आप ऐसा महसूस करें, अगेन मैं कहूँगी कि किसी तरीके की ब्लॉकेज या किसी तरीके का लॉकडाउन हुआ हुआ है तो वो कहीं फरवरी एंड में खुलता हुआ दिख रहा है। उसका कहीं एक सल्यूशन, उसका कहीं एक हल, उसका कहीं एक चाबी फरवरी एंड में मिलती हुई दिख रही है। अभी हम स्पेसिफिकली देखेंगे कि कार्ड्स क्या कह रहे हैं। और यहाँ पे फोर्थ सेट के लिए हमारे पास बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेजेस के कार्ड्स हैं और इन मैसेजेस में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके Partner आपके लिए, इस Relationship के लिए क्या फील करते हैं या क्या कहना चाहते हैं जो अभी तक उन्होंने आपसे नहीं कहा या फिर कहा तो आपने विश्वास नहीं किया। तो चलिए जी Sagittarius आपसे शुरू करते हैं। और देखिए आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं five of materials and enamoured. तो देखिए एनामर्ड का कार्ड मुझे कहता है कि डीपर लेवल पे या you know अंदर से बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल पे इतना एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं या इतना खुल के नहीं इस Relationship में आ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे भी हमने लॉकडाउन का कार्ड देखा था फरवरी स्टार्टिंग में, तो ये आपकी एनर्जी ज़्यादा दिख रही है और इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है कि आपने किसी तरीके का रिजेक्शन पीछे अपने Partner से महसूस किया और कहीं आप भी वही रिजेक्शन उनको वापस दे रहे हैं। तो देखिए अगेन मैं कहूँगी फाइव ऑफ मटेरियल्स यहाँ पे दो चीज़ें कहता है, या तो आपने दरवाज़ा बंद किया है या आपके Partner ने पीछे दरवाज़ा बंद किया और अभी आप रिजेक्टेड महसूस कर रहे हैं, या फरवरी स्टार्टिंग में आप ऐसा महसूस कर रहे हैं, या अगेन कहूँगी कि आप खुल के इस Relationship में नहीं आ रहे हैं और शायद इसीलिए या अदरवाइज़ आप टू माइंड्स में हैं। यहाँ पे टू ऑफ वॉइसेस का कार्ड है, क्योंकि देखिए डीपर लेवल पे आप लव महसूस कर रहे हैं, सरफेस लेवल पे आपकी एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज हैं और कहीं ये कन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज आपको किसी तरीके की कंफ्यूजन भी दे सकती हैं, जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि एक इन एक्शन वाली स्टेज आपकी रह सकती है। आप बहुत कुछ करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं और उसका बहुत बड़ा एक रीज़न है कि आप क्लियरली नहीं देख पा रहे हैं। आप बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। एक मन आपका कहता है हाँ तो दूसरा मन कहता है ना, और कहीं आप ना सोचते हैं तो आपको हाँ बेहतर लगती है, जब आप हाँ सोचते हैं तो आपको ना बेहतर लगती है। तो ऐसा सा एक you know state of mind आपका मिड ऑफ फरवरी तक रह सकता है। और डीपर लेवल के लिए यहाँ पे द रियल डील का कार्ड मुझे कह रहा है कि इस इनडिसीजन की या इस इन एक्शन का एक रीज़न ये भी हो सकता है कि कुछ Sagittarius को लगता है कि भाई उनके Partner बहुत ही अच्छे इंसान हैं या उनसे अच्छा इंसान Sagittarius आपको नहीं मिल सकता, और इसीलिए कहीं आप कंफ्यूज्ड भी हैं किसी चीज़ को लेके। और कुछ Sagittarius को ऐसा लग सकता है कि भाई वो दुनिया के बेस्ट इंसान हैं और आपसे अच्छा आपके Partner को नहीं मिल सकता, और ये कहीं रियलाइजेशन पूरी तरीके से आपके Partner को नहीं है। और अगेन मैं कहूँगी कि इसकी वजह से भी कहीं आप टू माइंड्स में रह सकते हैं और खुल के इस Relationship में नहीं आ रहे हैं। और by the end of February के लिए हमारे पास the chariot and love lover in the night temporary love का कार्ड है। तो हो सकता है कि by the end of February थोड़ा सा चीज़ों का कंट्रोल आप अपने हाथ में लें, एक कॉन्फिडेंस थोड़ा सा आपको अपने ऊपर या इस Relationship के ऊपर या अपने Partner के ऊपर आए और आप किसी तरीके की मूवमेंट करना चाह रहे हैं इस Relationship में।
आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए इसके अगेन सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन लवर इन द नाइट या फिर टेम्प्रेरी लव का कार्ड मुझे कहता है कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे लेते जाते हैं, अभी टेम्प्रेरीली अगर कुछ अच्छा मिल रहा है या you know इस Relationship में रहने से टेम्प्रेरीली आपको खुशी मिल रही है, भाई अगर कमिटमेंट आपके Partner नहीं दे रहे हैं, ये सिर्फ मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, या जिस तरीके से आप चाहते हैं उस तरीके से रिस्पॉन्स वो नहीं दे रहे हैं, तो जितना मिलता है उतना ले लेते हैं और फ्यूचर की अभी नहीं सोचते हैं, फ्यूचर को सोच के परेशान नहीं होते हैं, टेम्परेली ही जो खुशियाँ मिल रही हैं उनको लेके खुश हो सक-, हो जाते हैं। और कुछ Sagittarius के लिए ऐसे हो सकता है कि उनको लगता है कि भाई टेम्परेरी ही उनको ये लव चाहिए, वो फ्यूचर नहीं अपने Partner के साथ चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। और अब देखते हैं Sagittarius के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ इमोशंस का कार्ड है, द एम्प्रेस का कार्ड है, हनीमून का भी कार्ड है। तो कहीं you know आपकी कंपनी, आपका साथ वो किसी लेवल पे एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि हनीमून में देखिए सब लोग ही एंजॉय करते हैं और कहीं एम्प्रेस, क्वीन ऑफ इमोशंस भी लव, इमोशंस, फीलिंग की बात करते हैं। तो बहुत एक अगेन मैं कहूँगी प्यार मोहब्बत वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं। लेकिन हनीमून के कार्ड में अर्ली स्टेजेस भी लिखा हुआ है, तो जिन लोगों का अभी नया नया Relationship है तो हो सकता है कि आपके Partner को ऐसा लगे फरवरी मंथ में कि अभी नई नई बात है या अभी बहुत ही जल्दी है कुछ भी कमिटमेंट देने के लिए या फुल फ्लेजेड तरीके से आगे बढ़ने के लिए। और शायद इसीलिए यहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस का कार्ड मुझे कहता है कि इसके बावजूद कि बहुत एक प्यार वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनके मन में आपके लिए केयर है, लव है, फिर भी वो किसी तरीके का डिस्टेंस रख रहे हैं। देखिए लॉन्ग डिस्टेंस कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि फरवरी मंथ में आप ट्रैवल कर रहे हैं, आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं, इसकी वजह से एक लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है। नहीं तो इन जनरल के लिए हो सकता है कि आपके Partner किसी तरीके का एक डिस्टेंस रख रहे हैं। अगेन कुछ के लिए मेंटल हो सकता है, कुछ के लिए इमोशनल हो सकता है, कुछ के लिए फिजिकल हो सकता है। लेकिन देखिए by the end of February के लिए यहाँ पे लव लिरिक्स का कार्ड है, तो कहीं बहुत ज़्यादा उनके मन में आपके लिए एक फीलिंग्स आ सकती हैं। फीलिंग तो फरवरी मंथ में भी है, बट यहाँ पे देखिए घंटी बजनी शुरू हो सकती है कि भाई ही नीड्स टू और ही और she needs to take an action, नहीं तो डिले हो जाएगा। और शायद इसीलिए कुछ चीज़ों को छोड़ के वो आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे एट ऑफ इमोशंस का कार्ड है, तो देखिए ये सबके लिए अगेन डिफर कर सकता है। कुछ Sagittarius के Partner के लिए हो सकता है कि वो इस Relationship को ही छोड़ के आगे बढ़ना चाह रहे हैं। ये बहुत ही कम Sagittarius के लिए मैं कह रही हूँ। इन जनरल के लिए कोई भी चीज़ जिसकी वजह से इश्यूज हो रहे थे, परेशानी हो रही थी इस Relationship में, इस लव लाइफ में, उसको छोड़ के आपके Partner आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे की का भी कार्ड था फेब्रवरी एंड के लिए, तो जो भी इश्यूज फेब्रवरी मंथ में चल रहे हैं उसका एक सोल्यूशन, उसका एक हल फेब्रवरी एंड तक मुझे होता हुआ दिख रहा है। और अब देखते हैं Sagittarius की फेब्रवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फेब्रवरी मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है ten of inspiration and heart on lockdown. तो देखिए यहाँ पे हार्ट ऑन लॉकडाउन का कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है कि कुछ Sagittarius अपने Partner को या कुछ Sagittarius के Partner उनको ब्लॉक कर रहे हैं। आजकल ये बहुत ट्रेंड चला हुआ है और कहीं इसकी वजह से या इन जनरल भी देखिए हार्ट ऑन लॉकडाउन का कार्ड मुझे कहता है कि कुछ खास नहीं हो रहा है इस Relationship में। सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन इसकी वजह से या अदरवाइज़ जो भी आप दोनों की एनर्जीज़ हैं उसकी वजह से एक प्रेशर, एक स्ट्रेस फेब्रवरी स्टार्टिंग में रह सकता है। एंड मिड ऑफ फेब्रवरी के लिए देखिए यहाँ पे six of voices and transformative love के कार्ड्स हैं और दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज़ की बात करते हैं। कहीं सिक्स ऑफ वॉइसेस भी किसी तरीके की मूवमेंट की बात करता है, चेंज की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, लेकिन ये कार्ड यहाँ पे रिवर्स है और नीचे ट्रांसफॉर्मेटिव Love भी किसी तरीके के चेंजेस की बात करता है। तो देखिए यहाँ पर मुझे एनर्जीज ऐसी दिख रही हैं जहाँ पे कोई चेंज आप दोनों किसी लेवल पे इस Relationship में लाना चाह रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से चाह रहे हैं उस तरीके से चेंजेस नहीं आ रहे हैं। और कहीं आप दोनों Sagittarius या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा स्टक भी महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि आप दोनों में से कोई एक या आप दोनों मूव ऑन करना चाह रहे हैं, कुछ पॉजिटिव चेंजेस लाना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं ला पा रहे हैं। लेकिन by the end of February के लिए यहाँ पे पेज ऑफ मटेरियल्स का कार्ड है और पेज ऑफ मटेरियल्स या मैं कहूँगी मटेरियल्स, टैरो में पेंटिकल्स जिसे कहते हैं, वो एक कमिटमेंट की बात करते हैं, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी की बात करते हैं। और पेजेस कहीं बहुत ही एक you know छोटे लेवल पे एक स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी डिपिक्ट करते हैं। तो कहीं एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आ रही है, लेकिन पूरी तरीके से या फुल फ्लेजेड तरीके से नहीं आ रही है। थोड़ा थोड़ा चीज़ें स्टेबल होना शुरू हो सकती हैं, थोड़ा थोड़ा चीज़ें बेटर होना शुरू हो सकती हैं। और देखिए यहाँ पे की टू माय हार्ट का कार्ड भी वही चीज़ कहता है कि आप दोनों को या Sagittarius आपको ये रियलाइजेशन हो सकती है आखिर आपके दिल की चाबी आपके Partner के पास है और आप सब चीज़ें तभी पूरी तरीके से या अच्छे से इंजॉय कर पाते हैं जब आपके Partner आपकी लाइफ में होते हैं या जब आपके Partner के साथ आपका एक Relationship ठीक चल रहा होता है, आपके साथ उनकी एनर्जीज ठीक होती हैं।
तो ये थी Sagittarius आप लोगों के लिए फरवरी 2021 की Love Tarot Reading. और अब हम रीड करते हैं मैसेजेस कि आपके Partner आपके लिए क्या सीक्रेटली फील करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है I can still feel you, और ये कार्ड मुझे कहता है कि पीछे अगर कोई भी आप दोनों के बीच में फिजिकल इंटीमेसी किसी भी तरीके की किसी भी लेवल पे हुई है, नहीं तो इन जनरल भी जब भी, भी आप उनके साथ होते हैं तो आपकी एक प्रेजेंस को जो उन्होंने फील किया है, और अभी अगर कुछ इश्यूज चल रहे हैं या जब भी, भी आप उनके साथ नहीं होते तो वो आपको उस लेवल पे महसूस कर पाते हैं, वो आपको फील कर पाते हैं अभी भी। एंड दूसरा मैसेज है it's easier to just stay away right now. तो देखिए हो सकता है कि आपके Partner कुछ चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, और हमने देखिए उनकी एनर्जीज़ के लिए यहाँ पे अर्ली स्टेजेस का कार्ड भी देखा, तो कुछ चीज़ों को लेके हो सकता है उनको ऐसा लगता हो कि अभी जल्दी है, अभी कुछ भी कहना या कुछ भी you know करना इस Relationship में बहुत जल्दी हो जाएगी या जल्दबाजी हो जाएगी। तो अभी वो कह रहे हैं it's easier to just stay away, तो थोड़ा सा डिस्टेंस रखना अभी ज़रूरी है और ये इजी भी है। और इसका मतलब ये भी हो सकता है Sagittarius कि जब भी आपके Partner आपके साथ होते हैं तो वो अपनी इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को नहीं कंट्रोल कर पाते हैं, और क्योंकि एनर्जीज़ बहुत ग्रेट नहीं चल रही हैं या जिन भी Sagittarius के you know relationship में एनर्जीज़ बहुत ग्रेट नहीं चल रही हैं, तो आपके Partner आपको कह रहे हैं क्योंकि ऐसा चल रहा है तो दूर रहना ही बेहतर है, क्योंकि जब वो आपको देखेंगे तो फिर से उनका मन करेगा आपसे बात करने का, या फिर से वो आपके क्लोज़ होना चाहेंगे, एक फ़िज़िकल इंटीमेसी या किसी भी तरीके की इंटीमेसी चाहेंगे, तो उनके लिए अभी आसान है आपसे थोड़ा सा दूर रहना, क्योंकि आपके पास आके फिर थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है उनको अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करना। और यहाँ पे देखिए थर्ड मैसेज है यू इंस्पायर मी, तो किसी लेवल पे आप उनको बहुत ज़्यादा इंस्पायर करते हैं, आप उनकी मोटिवेशन का रीज़न हैं। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए फरवरी मंथ की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको गाइडेंस मिली है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।